हाय दोस्तों, कैसे हो आप लोग। तो आज इस वीडियो में मैं आपको back workout करके दिखाने वाला हूँ। अगर आपके पास होम किट है उसे लेके आपको यहाँ पर workout करना है, क्योंकि मेरे पास होम किट है, इसीलिए जो कुछ भी बेस्ट एक्सरसाइज किया जा सकता है बैक के लिए यहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर तो आपका पहला एक्सरसाइज होगा बेंट ओवर बारबेल रो। आप इस तरह लीजिए, बॉडी थोड़ा सा बेंट होगा, इस तरह आप workout कीजिए। थोड़ा सा ग्रिप को आप छोटा कर सकते हो, इससे आपका बैक का जो थिकनेस है वो अच्छे से बन पाएगा। आपको 45 डिग्री तक आपको बेंट होना है, फिर आप वेट उठाइए इस तरह। इसका आपको 4 सेट और हर एक सेट में आपको 15 से 20 रेपिटेशन कंप्लीट करना है। तो यह है आपका पहला एक्सरसाइज। इसे कंप्लीट करने के बाद आपका यहाँ पर दूसरा एक्सरसाइज होगा आपका T bar row. T bar row करने के लिए आपको यहाँ पर एक हिस्सा बार का एक हिस्से से आपको वेट निकालना है और दूसरे हिस्से में डाल देना है, बस ऐसे। चलिए हो गया। इसे आप फिक्स कर लीजिए दीवार पे। अभी आप इस तरह कीजिए, हो गया। आपको इस तरह पकड़ना है। आप देखिए उंगली देखिए, इस तरह आपको टाइट करना है, ठीक है। ये लीजिए, हो गया। अभी आप 45 डिग्री फिर से आप एंगल करोगे, इस तरह आप वेट उठाओगे। इसका आपको 4 सेट और 15 से 20 रेपिटेशन जो आप करते हो उसे आपको कंप्लीट करना है। इससे भी आपका लेटरल मसल और टोटल back मसल अच्छे से ट्रेन हो जाएगा। तो यह आपका दूसरा एक्सरसाइज। तीसरा एक्सरसाइज आपको यहाँ पर सिंगल हैंड डम्बल रो मारना है। देखिए इस तरह डम्बल लीजिए और इस तरह कीजिए। अगर आपके पास बेंच नहीं है कोई बड़ी बात नहीं है, आप बेड में भी कर सकते हो इसे। नीचे जब आप जा रहे हो, हाथ को जब नीचे लेके जा रहे हो, अच्छे से स्ट्रेच कीजिए लेटरल मसल को। ये जो मसल है अच्छे से स्ट्रेच कीजिए, फिर कॉन्ट्रैक्ट कीजिए। हर एक हाथ में इसे आपको 15 से 20 रेपिटेशन और 3 सेट कंप्लीट करना है। ये हो गया आपका तीसरा एक्सरसाइज। फोर्थ एक्सरसाइज आपका यहाँ पर सिंगल हैंड बारबेल रो मारना है। इस तरह पकड़ लीजिए, फिर से 45 डिग्री एंगल बॉडी होगा, स्पाइन सीधा रहेगा। इस तरह आपको उठाइए। इसका भी आपको 3 सेट, हर एक सेट में आपको 12 से 15 रेपिटेशन कंप्लीट करना है। जब आप नीचे जा रहे हो लेटरल मसल अच्छे से आपको स्ट्रेच करना है। हाँ ठीक है, तो ये 4 एक्सरसाइज हो गया है। उसके साथ एक एक्सरसाइज आप एक्स्ट्रा मारोगे। अगर आपके पास पुल अप बार है तो आप पुल अप बार पे मार सकते हो। मैं यहाँ पर ही मार लेता हूँ। चलिए, ठीक है, तो ये 5 एक्सरसाइज आप घर में कीजिए। अच्छा खासा बैग आप घर में बना सकते हो, क्योंकि मैंने बनाया है घर में workout करके। आप भी ये 5 workout अपने back workout रूटीन में ऐड कीजिए। चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपको कुछ भी सवाल है मन में, कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपको सवाल का आंसर जरूर दूंगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अब तक के लिए बाय।